नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल aseEnglishAcademy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको tense बताऊंगा। दोस्तों, tense मतलब टाइम, हिंदी में कहें तो काल या फिर समय। दोस्तों, tense अभी भी कई लोगों के लिए टेंशन है, एक बहुत बड़ा टेंशन। दोस्तों, ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत से स्टूडेंट्स के लिए अभी भी एक बहुत बड़ा समस्या बना हुआ है। आप में से कई लोग इस टॉपिक को कई बार पढ़े होंगे, पर अभी तक आपको अच्छे से समझ में नहीं आया होगा, क्योंकि आप इस टॉपिक को समझने के बजाय रटना चालू कर देते हैं। अगर आप इसे ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे तो आपको रटने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। फिर आप इसका इस्तेमाल जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको tense रटाऊंगा नहीं बल्कि समझाऊंगा। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए पूरे दिल से बना रहा हूँ ताकि tense से रिलेटेड आपके सारे डाउट आसानी से क्लियर हो सके और आपकी इंग्लिश इम्प्रूव हो सके। इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत और समय लग रहा है, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा पूरा ज़रूर देखें। स्किप कर करके देखने वाले प्लीज़ अभी से इस वीडियो को देखना बंद कर दें, क्योंकि स्किप करके देखने से ये वीडियो आपको समझ में नहीं आएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नए हैं या अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। वीडियो पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक करें और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि tense का मतलब होता है काल या समय, और यह बताता है कि कोई काम किस समय में हो रहा है या हुआ है या होने वाला है। दोस्तों, tense को तीन भागों में बांटा गया है। पहला प्रेजेंट tense, जिसे हिंदी में वर्तमान काल कहते हैं, और ये वर्तमान की बात बताता है। जैसे मैं आम खाता हूँ, वर्तमान की बात बताई जा रही है। और दूसरा है पास्ट tense, जिसे हिंदी में भूतकाल कहते हैं, जो बीते हुए समय की बात बताता है। जैसे मैं आम खाया, ये बीते हुए समय की बात बता रहा है। और तीसरा है फ्यूचर tense, जिसे हिंदी में भविष्य काल कहते हैं, जो भविष्य की बात बताता है। जैसे मैं आम खाऊंगा, ये भविष्य की बात बता रहा है। अब इन तीनों टेंसों को भी चार-चार भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से चार भाग, चलिए देखते हैं। पहला है सिंपल या फिर इंडेफिनिट, दूसरा है कंटिन्यूअस, तीसरा है परफेक्ट और चौथा है परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो आप इसे तीनों के साथ जोड़ दें, जैसे प्रेजेंट tense है तो प्रेजेंट के साथ आप सिंपल जोड़ दें तो ये हो जाएगा प्रेजेंट सिंपल tense. पास्ट के साथ जोड़ेंगे तो पास्ट सिंपल tense हो जाएगा और फ्यूचर के साथ जोड़ेंगे तो फ्यूचर सिंपल tense हो जाएगा। दूसरा है कंटिन्यूअस, इसे प्रोग्रेसिव भी कहते हैं, तो इसे भी आप तीनों टेंसों के साथ जोड़ दें। कंटिन्यूअस को प्रेजेंट के साथ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense. इसी तरह से पास्ट के साथ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस tense और फ्यूचर के साथ जोड़ेंगे तो ये होगा फ्यूचर कंटिन्यूअस tense. तीसरा है परफेक्ट, इसे भी हम तीनों टेंसों के साथ जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा present perfect tense, past perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट tense. इसी तरह से चौथा है परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और इसे भी हम तीनों tense मतलब प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर के साथ जोड़ देंगे तो जोड़ने के बाद ये बन जाएगा present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. तो इस तरह से हमारा tense कुल मिलाकर 12 भागों में बढ़ जाता है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए इस बात को आप फिर से समझ लीजिए। प्रेजेंट tense को चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा? Present simple tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. इसी तरह से पास्ट tense को भी चार भागों में बांटा गया है। Past simple tense, past continuous tense, past perfect tense और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. ठीक इसी तरह से फ्यूचर tense को भी चार भागों में बांटा गया है। Future simple tense, future continuous tense, future perfect tense और future perfect continuous tense. I hope आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि tense का बंटवारा किस तरह से किया गया है। दोस्तों, इंग्लिश में स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि वर्ब के कौन से फॉर्म को कौन से tense में लगाई जाए। जैसे मैं जाता हूँ का इंग्लिश होता है आई गो, मैं जाता था का इंग्लिश होता है I went, मैं जा चुका हूँ का इंग्लिश होता है I have gone, मैं जा रहा हूँ का इंग्लिश होता है I am going. इसी तरह से वह जाता है का इंग्लिश होता है ही गोज। तो दोस्तों, आपने यहाँ पर देखा कि जाना शब्द के लिए हिंदी में सिर्फ एक ही शब्द है, वो है जा। जैसे मैं जाता हूँ, मैं जाता था, मैं जा चुका हूँ, मैं जा रहा हूँ, वह जाता है। और अगर हम इंग्लिश की बात करें तो हर लाइन में वर्ब के फॉर्म बदल जाते हैं। जैसे आई गो, I went, I have gone, I am going, he goes. आपने यहाँ पर इंग्लिश में देखा कि हर बार इंग्लिश के फॉर्म्स बदल जा रहे हैं, कभी गो तो कभी वेंट, तो कभी गॉन, तो कभी गोइंग, तो कभी गोस। तो दोस्तों ये जो समस्या है ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी समस्या है और हो सकता है कि इस प्रॉब्लम से आप भी जूझ रहे होंगे। ये जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है कि वर्ब के कौन से फॉर्म कौन से tense में कब लगता है। इसके बगैर ना तो आप इंग्लिश सही से समझ पाओगे, ना सही से बोल पाओगे, ना सही से लिख पाओगे। अगर आपको ये बात समझ में आ जाए कि वर्ब के कौन से फॉर्म का इस्तेमाल कहाँ पर किया जाना है, तो आप आसानी से इंग्लिश समझ पाएंगे, बोल पाएंगे और लिख पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि वर्ब के कौन से फॉर्म का इस्तेमाल tense में कहाँ कहाँ पर किया जाना है और कहाँ कहाँ पर नहीं, तो इस वीडियो को बिना स्किप करे अंत तक ज़रूर देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे अभी लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों आप अपने स्कूल में पढ़े होंगे कि वर्ब के तीन फॉर्म होते हैं, जैसे गो मतलब जाना और गो का तीन फॉर्म होता है, जैसे गो, वेंट और गॉन। आपने बिल्कुल सही पढ़ा है, लेकिन आज हम वर्ब के तीन फॉर्म नहीं बल्कि पांच फॉर्म के बारे में जानेंगे। हमारा चौथा फॉर्म है गोइंग और पांचवा फॉर्म है गोस। अब आपको पता चल चुका है कि वर्ब के तीन नहीं बल्कि पांच फॉर्म होते हैं। और अब हम जानेंगे कि वर्ब के इन पांचों फॉर्मों का इस्तेमाल tense में कब कब और कहां कहां पर किया जाता है। वर्ब के पांचों फॉर्मों का इस्तेमाल tense में कहां कहां पर किया जाता है, ये जानने के लिए हम इस चार्ट का मदद लेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेजेंट सिंपल की। तो दोस्तों यहाँ पर वर्ब के फर्स्ट और फिफ्थ फॉर्म का इस्तेमाल होता है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म मतलब गो और फिफ्थ फॉर्म मतलब गोज, इन दोनों का ही इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता है। पर कब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है और कब वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। इसी तरह से पास्ट सिंपल में वर्ब के सेकेंड फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। कब किया जाता है, कैसे किया जाता है, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। बस अभी आप ये ध्यान रखें कि कौन से tense में वर्ब के कौन से फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। फ्यूचर सिंपल में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। कंटिन्यूअस वाली लाइन में आप फोर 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 याद रख सकते हैं। परफेक्ट वाली लाइन में थ्री थ्री थ्री।
और परफेक्ट कंटिन्यूअस वाली लाइन में फोर फोर फोर। दोस्तों, इस चार्ट की मदद से मैं आपको बताना चाहता हूं कि जहां पर वन लिखा है वहां पे आपको वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल करना है। जहां पर टू लिखा है वहां पे वर्ब का सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल करना है। जहां पर थ्री लिखा है वहां पे वर्ब का थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करना है। जहां पर फोर लिखा है वहां पे वर्ब का फोर्थ फॉर्म का इस्तेमाल करना है। और जहां पे फाइव लिखा है वहां पे आपको वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का इस्तेमाल करना है। आप इस बात को इस तरह से भी समझ सकते हैं। प्रेजेंट सिंपल में वन और फाइव लिखा है तो आपको यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मतलब गो या फिर वर्ब का फिफ्थ फॉर्म मतलब गोस का इस्तेमाल करना है। प्रेजेंट सिंपल में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म मतलब गो का इस्तेमाल प्लूरल नाउन के साथ किया जाता है, जैसे आई, यू, वी, दे या फिर ग्रुप। और फिफ्थ फॉर्म मतलब गोस का इस्तेमाल सिंगुलर नाउन के साथ किया जाता है, जैसे ही, सी, नेम या इट। इसका एग्जाम्पल हम आगे देखेंगे। पास्ट सिंपल में वर्ब का सेकेंड फॉर्म मतलब वेंट और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मतलब गो का इस्तेमाल किया जाता है। पास्ट सिंपल में साधारण वाक्य बनाने के लिए वर्ब का सेकेंड फॉर्म मतलब वेंट का इस्तेमाल किया जाता है। पास्ट सिंपल में वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल केवल नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए ही किया जाता है। फ्यूचर सिंपल में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मतलब गो का इस्तेमाल किया जाएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस, पास्ट कंटिन्यूअस और फ्यूचर कंटिन्यूअस में वर्ब के फोर्थ फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब इन तीनों में गोइंग का इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक इसी तरह present perfect tense, past perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट टेंस में वर्ब के थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब इन तीनों में गॉन का इस्तेमाल होगा। इसी तरह से present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में वर्ब के फोर्थ फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब इन तीनों में गोइंग का इस्तेमाल किया जाएगा। आई होप आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि वर्ब के कौन से फॉर्म का इस्तेमाल कौन से टेंस में किया जाता है। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। टेंस में एक और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और वो है हेल्पिंग वर्ब की। टेंस में इतने सारे हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है कि समझना मुश्किल हो जाता है कि किसका इस्तेमाल कहाँ किया जाना चाहिए और कहाँ नहीं। जैसे does, do, did, will, shall, is, am, are, was, were, will be, shall be, has, have, had, will have, shall have, has been, have been, had been, will have been, shall have been. तो आपने देखा टेंस में इतने सारे हेल्पिंग वर्ब्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब आप बताइए कि आप में से कितनों को पता है कि कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किस टेंस के साथ किया जाता है।
अगर आपको नहीं पता कि कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल कौन से tense में किया जाता है तो आप ना तो इंग्लिश समझ पाएंगे, न बोल पाएंगे और ना ही लिख पाएंगे। अगर आपको ये पता चल जाए कि कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किसके साथ किया जाता है और कौन से tense में किया जाता है तो आप समझ लेना कि आपके इंग्लिश का आधा टेंशन ख़त्म। तो चलिए इस चार्ट की मदद से हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सी हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल कौन से tense में किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेजेंट सिंपल की। प्रेजेंट सिंपल में डज और डू का इस्तेमाल किया जाता है, पर प्रेजेंट सिंपल में डज और डू का इस्तेमाल साधारण वाक्य बनाने के लिए नहीं किया जाता। इन दोनों का इस्तेमाल सिर्फ नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए किया जाता है। इस बात को हम आगे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे। फिर आता है पास्ट सिंपल tense और यहाँ पे इस्तेमाल होता है डीड का। यहाँ भी डीड का इस्तेमाल साधारण वाक्य बनाने के लिए नहीं किया जाता, इसका इस्तेमाल सिर्फ नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए किया जाता है। इसे भी हम आगे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझेंगे। फिलहाल आप इतना समझिए, जानिए और याद करने की कोशिश करिए कि कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल कौन से tense में किया जाता है। फिर आता है फ्यूचर सिंपल tense और इसमें विल और शैल का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब चलते हैं कंटिन्यूअस वाली लाइन पर। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में इज, एम और आर का इस्तेमाल किया जाता है और पास्ट कंटिन्यूअस में वाज और वर का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से फ्यूचर कंटिन्यूअस में विल बी और शैल बी का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब चलते हैं परफेक्ट tense वाली लाइन पर। प्रेजेंट परफेक्ट में हैज़ और हैव का इस्तेमाल किया जाता है। पास्ट परफेक्ट में हैड का इस्तेमाल किया जाता है और फ्यूचर परफेक्ट tense में विल हैव और शैल हैव का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब चलते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस वाली लाइन पर। तो सबसे पहले आता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और इसमें हैज़ बीन और हैव बीन का इस्तेमाल किया जाता है। फिर आता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और इसमें हैड बीन का इस्तेमाल किया जाता है। फिर सबसे आखिरी में आता है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और इसमें विल हैव बीन और शैल हैव बीन का इस्तेमाल किया जाता है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि कौन से हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल कौन से tense में किया जाता है। पर इतना काफ़ी नहीं है, ये आपको याद करना पड़ेगा हर हाल में, तभी आप इंग्लिश के वाक्य आसानी से समझ पाएंगे, लिख पाएंगे और बोल पाएंगे। इसे अच्छे से याद करने के लिए आप इस वीडियो को बार-बार देखें जब तक आपको ये याद नहीं हो जाता है।
चलिए अब जानते हैं कि tense का पहचान किस तरह से किया जाता है। सबसे पहले आप जान लीजिए कि tense का पहचान करना बहुत ही आसान होता है। दोस्तों, प्रेजेंट tense के वाक्यों का अंत है से होता है और पास्ट tense के वाक्यों का अंत था से होता है। इसी तरह से फ्यूचर tense में वाक्यों का अंत ग से होता है। चलिए इस बात को एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। प्रेजेंट सिंपल tense का पहचान होता है ता है, ती है, ते हैं और इसके एग्जाम्पल है मैं जाता हूँ। इसी तरह से पास्ट सिंपल tense का पहचान होता है ता था, ती थी, ते थे और इसका एग्जाम्पल है मैं जाता था। और फ्यूचर सिंपल tense का पहचान है गा, गी, गे। इसका एग्जाम्पल है मैं जाऊंगा। इसी तरह से प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पहचान होता है रहा हूँ, रही है या रहे हैं। इसका एग्जाम्पल है मैं जा रहा हूँ। पास्ट कंटिन्यूअस का पहचान होता है रहा था, रही थी, रहे थे। इसका एग्जाम्पल है मैं जा रहा था। और फ्यूचर कंटिन्यूअस का पहचान होता है रहा होऊंगा, रही होएगी या रहे होंगे। और इसका एग्जाम्पल है मैं जा रहा होऊंगा। अब चलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट tense की ओर। प्रेजेंट परफेक्ट tense का पहचान होता है चुका हूँ, चुकी है, चुके हैं। इसका एग्जाम्पल है मैं जा चुका हूँ। पास्ट परफेक्ट tense का पहचान होता है चुका था, चुकी थी, चुके थे। इसका एग्जाम्पल है मैं जा चुका था। फ्यूचर परफेक्ट tense का पहचान होता है चुका होऊंगा, चुकी होंगी या चुके होंगे। इसका एग्जाम्पल है मैं जा चुका होऊंगा। इसी तरह से प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense का पहचान होता है ता रहा हूँ, ती रही हूँ, ते रहे हैं। इसका एग्जाम्पल है मैं जाता रहा हूँ। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का पहचान है ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे। एग्जाम्पल मैं जाता रहा था। इसी तरह से फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का पहचान होता है ता रहा होऊंगा, ती रही होंगी, ते रहे होंगे। एग्जाम्पल है मैं जाता रहा होऊंगा। I hope कि आपको tense का पहचान करना आ गया होगा। अगर अभी तक आपको नहीं आया है तो इसे आप दोबारा देख सकते हैं।
दोस्तों, अभी तक आपने जाना कि tense क्या होता है, tense के कितने प्रकार होते हैं, कौन से tense में वर्ब के कौन से फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, कौन से tense में किस हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है और tense की पहचान कैसे की जाती है। और अब हम जानेंगे tense के स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम जानेंगे कि इन सब को मिलाकर एक वाक्य, एक सेंटेंस कैसी बनाई जाती है। यह जानने के लिए आपको ये स्ट्रक्चर को समझना होगा। इंग्लिश में सेंटेंस को बनाने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट का इस्तेमाल किया जाता है, फिर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है, फिर tense के अकॉर्डिंग वर्ब के फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, फिर बचा हुआ शब्द मतलब अदर वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए इस चार्ट की मदद से जानते हैं कि tense में सेंटेंसेस कैसे बनाए जाते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेजेंट सिंपल tense की। अगर आपको कहना हो कि मैं जाता हूँ तो इसकी इंग्लिश होगी आई गो। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी होगी कि यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब डज और डू का इस्तेमाल किया जाता है, पर डज और डू का इस्तेमाल सिर्फ नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए किया जाता है। साधारण वाक्य बनाने के लिए इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है, इसलिए यहाँ पर डज और डू का इस्तेमाल नहीं किया गया है। पास्ट सिंपल tense में होगा मैं जाता था और इसका इंग्लिश होगा आई वेंट। प्रेजेंट सिंपल की भांति यहाँ भी हेल्पिंग वर्ब did का इस्तेमाल किया जाता है, पर इसका इस्तेमाल सिर्फ नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल साधारण वाक्य बनाने के लिए नहीं किया जाता है। और पास्ट सिंपल tense में साधारण वाक्य बनाने के लिए सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए यहाँ पर गो का सेकेंड फॉर्म वेंट का इस्तेमाल किया गया है। फ्यूचर सिंपल tense में हो जाएगा मैं जाऊंगा और इसका इंग्लिश होगा I will go. Future tense में हेल्पिंग वर्ब विल और शैल का इस्तेमाल किया जाता है, पर शैल का प्रचलन कम हो गया है, इसलिए हम विल का ही इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। यहाँ पर हमारा वाक्य होगा मैं जा रहा हूँ और इसका इंग्लिश होगा I am going. Next है पास्ट कंटिन्यूअस और यहाँ पे हमारा सेंटेंस है मैं जा रहा था और इसका इंग्लिश होगा आई वाज गोइंग। नेक्स्ट है फ्यूचर कंटिन्यूअस। यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जा रहा होऊंगा और इसका इंग्लिश होगा I will be going. Next है प्रेजेंट परफेक्ट tense और यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जा चुका हूँ और इसका इंग्लिश होगा आई हैव गॉन. नेक्स्ट है पास्ट परफेक्ट tense और यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जा चुका था और इसका इंग्लिश होगा आई हैड गॉन।
नेक्स्ट है फ्यूचर परफेक्ट tense. यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जा चुका होऊंगा और इसका इंग्लिश होगा I will have gone. Next है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और यहाँ पे हमारा वाक्य होगा मैं जाता रहा हूँ और इसका इंग्लिश होगा I have been going. Next है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जाता रहा था और इसका इंग्लिश होगा I had been going. Next है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और यहाँ पे हमारा वाक्य है मैं जाता रहा होऊंगा और इसकी इंग्लिश होगी I will have been going. दोस्तों I hope tense आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। आने वाली वीडियो में हम हर एक tense को बारीकी से जानेंगे और समझेंगे। उसके पहले आपको ये वीडियो बार-बार देखना है और अच्छे से समझना है, तभी आप आने वाली वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना। और अभी तक इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सबसे पहले इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। ओके दोस्तों, thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.